Hello everyone, welcome to my channel doctor Daisy's food corner. आज मैं बनाने वाली हूँ मटर चिकन इन देसी स्टाइल। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन भी दबा लो ताकि मेरे सारे रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। यहाँ पे मैंने लिया है 250 ग्राम जैसा चिकन और यहाँ आप देख सकते हो कि कलरफुल चीज़ें मैंने लिया है, बहुत ही कलरफुल दिख रहा है। तो यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा जीरा पाउडर, नमक, मिर्च पाउडर, देन धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, ग्रीन मटर, टमाटर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, हरी मिर्च, प्याज चॉप किए हुए चॉप किए हुए धनिया। अब मैं चिकन को मैरिनेट करने के लिए सारे मसाला एक एक करके डालूँगी और मैरिनेट करके टेन मिनट्स जैसा ऐसे ही रख दूँगी। अब मैंने लिया है एक कढ़ाई जो हीट होने के लिए मैंने गैस पर रखा था। अब मैं यहाँ पे डालूँगी थोड़ा सा ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद मैं यहाँ पे डालूँगी चॉप किया हुआ प्याज जो मैंने पहले चॉप करके रखा था और हरी मिर्च। अब मैं इसे अच्छे से स्टेयर करूँगी ताकि नीचे लग ना जाए। अब जब तक ये प्याज गोल्डन कलर तक नहीं होगा तब तक मैं हीट करते रहूँगी। ये गोल्डन कलर आ चुका है। अब मैं डालूँगी यहाँ पे हरे मटर और टमाटर जो मैंने पहले चॉप करके रखा था। थोड़ा सा नमक डालूँगी इसमें ताकि इसका टेस्ट जो है वो अच्छा बने। अब मैं इसे अच्छे से जब तक टमाटर बॉईल ना हो जाए तब तक मैं हीट करूँगी और बीच-बीच में स्टेयर करते रहूँगी। ये आप देख सकते हो टमाटर एकदम बॉईल हो चुका है। अब मैं जो चिकन मैरिनेट करके रखा था पहले ही वो यहाँ पे डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी।
अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी। ये मैंने, आप देख सकते हो, मैंने पानी बिल्कुल नहीं डाला, पर ये टमाटर की वजह से ये पानी आ चुका है। पानी की ज़रूरत है ही नहीं इसमें। ये थोड़ी देर बाद में दिखा रही हूँ आपको। ये देखो बॉयल ऑलमोस्ट हो चुका है। ये पाँच मिनट और मैं बॉईल करूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा हरे धनिया। ये आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हो चुका है। ये एकदम ही जो फ्लेवर है इसका, ये बहुत ही अच्छा खुशबू मैं पा रही हूँ। अब ये देख सकते हो फाइनल लुक। सो, अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much for watching.